नमस्कार साथियों, स्वागत है आज के इस नए वीडियो में, जहां पर हम जानेंगे कि mission antyodaya ऐप्स द्वारा कैसे आप सरकारी आंगनवाड़ी भवन, स्कूल, उनके प्लेग्राउंड और रोड का geo tracking कर पाएंगे। सो दोस्तों, जैसे कि आप पहले से जानते हैं कि mission antyodaya ऐप्स द्वारा आपने जो है कि अपने ग्राम पंचायत का gpdp का डाटा जो है कि पूरा का पूरा इस ऐप्स के माध्यम से ऑनलाइन अपलोड किया था, जिसमें लगभग 20 से 21 विभागों की जानकारी आपने इस ऐप्स के माध्यम से ऑनलाइन अपलोड की थी। अब जो है कि उन विभागों में आपने जिन जिन चीज़ों को डाला है, आपके ग्राम पंचायत अंतर्गत क्या-क्या चीज़ अवेलेबल है, तो यहाँ पर वही चीज़ आपको geo tagging के माध्यम से अपने ऐप्स में अपलोड करनी है, जो कि आपके सर्वे में दिखाएगा। सो दोस्तों, यहाँ पर जो है कि सबसे पहले आपको ऐप्स में जाना है। सबसे लास्ट वाला ऑप्शन जो है कि जियो रेफरेंसिंग। लेकिन यहाँ पर अगर से आपका आईडी लॉगिन नहीं हो रहा है दोस्तों, तो अपना आईडी को आप फॉरगेट भी कर सकते हैं। फॉरगेट आईडी पासवर्ड का एक मैंने पहले से वीडियो अपलोड कर दिया अपने चैनल पर, चाहे तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं या ऊपर आई बटन पे भी आप, आपको वो वीडियो मिल जाएगा। सो दोस्तों, जैसे ही आप यहाँ पर जियो रिफ्रेशिंग में जाएंगे, इसके बाद आपके सामने एक नया विंडो आ जाएगा, जहाँ पर आपको डेवलपमेंट ब्लॉक चयन करना होगा। देन उसके बाद आपको ग्राम पंचायत चयन करना है और उसके बाद आपका विलेज चयन करना है। एक ग्राम में अन्य विलेज भी हो सकते हैं, तो यहाँ पर आपके अन्य विलेज का भी ऑप्शन आ जाएगा। इसके बाद आपको करना है गेट सर्वे डाटा पर क्लिक। जैसे आप गेट सर्वे डाटा पर क्लिक करेंगे, आपके द्वारा पूर्व में जो डाटा अपलोड किया गया था इस ऐप्स में, वो सारी चीज़ें आपके डेवलपमेंट सेक्टर में आ जाएगी। जैसे कि यहाँ पर मैं देख रहा हूँ तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें ऑप्शनल आ गई है। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ों को सिलेक्ट करके उनमें जो ऑप्शन खुल रहे हैं उसका आपको geo टैग करना है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पर वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट को मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर ले रहा हूँ। देन इसके बाद सेकंड ऑप्शन है अवेलेबल ऑफ आंगनवाड़ी सेंटर। इसको सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर करना है कैप्चर फ़ोटो पे क्लिक, और आपको जो ये फ़ोटो लेना है दोस्तों, ये लाइव लोकेशन पर जा कर के लेना है। आपको उस भवन के पास जाना पड़ेगा, तभी जा कर के आप यहाँ पर geo tagging कर सकते हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों, आपके फ़ोन में लोकेशन वाला जो ऑप्शन है वो ऑन होना चाहिए, लोकेशन वाला ऑप्शन ऑन होना चाहिए, और आपका जो है कि मोबाइल का डाटा वो भी ऑन होना चाहिए। फिर उसके बाद आपको जो करना है, आगे का जो ऑप्शन दो दिख रहा है यहाँ पर, एक है save as draft. Save as draft का यहाँ पर जो है कि मतलब ये है दोस्तों कि यहाँ पर अगर से आप कोई फ़ोटो किसी आंगनवाड़ी भवन की लेते हैं और अगर से आप उसे सेव एज ड्राफ्ट में सेव करते हैं तो वो डाटा आपके केवल फ़ोन पे या आपकी आईडी पे ही सेव होगा, वो डाटा ऑनलाइन सेव नहीं होगा दोस्तों। उसके लिए आपको करना होगा क्लिक टू अपलोड ऑनलाइन पे।
आपको यहाँ पर क्लिक टू अपलोड ऑनलाइन वाले बटन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा, जिससे कि आपका जो है geo tagging का डाटा वो सीधे आपके सर्वर पे चला जाएगा और आपके ग्राम पंचायत की एंट्री, geo tagging की एंट्री ऑनलाइन दिखने लगेगी। लास्ट वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर click to upload all saved image, इसको आपको तब प्रेस करना है जब आपने सारा डाटा सेव एज ड्राफ्ट में सेव रखा है। अगर से आप सेव एज ड्राफ्ट में अपना डाटा सेव रखते हैं और सारा डाटा को आप ऑनलाइन अपलोड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर click to upload all save image पे क्लिक करना होगा। देन उसके बाद आप अपना geo tagging की फ़ोटोज़ भी देख सकते हैं, अपने फ़ोटोज़ की स्टेटस भी देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर में जाना होगा व्यू फ़ोटो स्टेटस में। जैसे आप यहाँ पर व्यू फ़ोटो स्टेटस में जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि ब्लॉक, ग्राम पंचायत, विलेज। अब इसी के साथ आपको यहाँ पर बहुत सारे इंडिकेटर भी मिल रहे हैं, स्टेटस इंडिकेटर, यहाँ पर क्रॉस के निशान में नो स्टेटस और एक डाउनलोड का चिन्ह आ रहा है यहाँ पर सेव ऑन डिवाइस, दूसरा यहाँ पर आपको आ रहा है इन प्रोग्रेस और अपलोड। ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे आपके geo tagging वाले फ़ोटो के स्टेटस में। तो इस ग्राम पंचायत की कोई भी फ़ोटो को यहाँ पर जियो टैग नहीं किया गया, कोई भी बिल्डिंग, कोई भी सड़क, कोई भी ग्राउंड को यहाँ पर जियो टैग नहीं किया है। सो दोस्तों यहाँ पर देखिए इतने सारे आपके कुल टोटल यहाँ पर 16 जो है कि geo tagging करनी होगी अपने ग्राम पंचायत स्तर पे। जैसे कि यहाँ पर हम देख लेते हैं, एजुकेशन को ले लेते हैं। यहाँ पर एजुकेशन में आपको अवेलेबल ऑफ प्राइमरी स्कूल, इसको भी आपको geo टैग करना है। देन उसके बाद toilet in the primary school, इसको भी आपको geo टैग करना है। उसके बाद play ground in the primary school, इसको भी आपको geo टैग करना है। अवेलेबल ऑफ मिडिल स्कूल, अगर से आपने मिडिल स्कूल सर्वे के दौरान डाला है तो आपको यहाँ पर उसको भी geo टैग करना होगा। अवेलेबल ऑफ हाई स्कूल, अगर से आपने अपने ग्राम पंचायत में सर्वे के दौरान हाई स्कूल है ये भी आपने डाला है तो उसका भी आपको यहाँ पर geo टैग करना होगा। तो आप इस प्रकार से सभी सब्जेक्ट का यहाँ पर आपको geo टैग करना होगा। जैसे रोड्स हो गया, यहाँ पर अगर से आपने रोड के बारे में डाला है तो उसको भी आपको यहाँ पर geo टैग करना होगा। सो दोस्तों इस प्रकार से आप जो है कि अपने geo tagging की स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका जो geo टैग आपने जिस भी बिल्डिंग या रोड या आ, किसी भी चीज़ का आपने geo टैग किया हो तो उसका स्टेटस क्या है। सो दोस्तों इस प्रकार से आप जो है कि अपना सर्वे कंप्लीट कर सकते हैं। अब बात करते हैं जिनकी आईडी लॉगिन नहीं हो रही है।
सो आईडी अगर से लॉगिन नहीं हो रही तो आप अपने ब्लॉक स्तर के अधिकारी से संपर्क करें और अगर से किसी का एक ग्राम से दूसरे ग्राम में ट्रांसफ़र हो गया या फिर उसकी ग्राम पंचायत चेंज हो गई है तो वो अपनी आईडी से ग्राम पंचायत कैसे बदले ये भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को छोड़कर कहीं नहीं जाइएगा। अगर से आपकी ग्राम पंचायत बदल गई है तो आपको जाना होगा यहाँ पर चेंज ग्राम पंचायत में और यहाँ पर आपको अपना ब्लॉक और उसके बाद आपको चूज़ करना होगा उस ग्राम पंचायत को जिस ग्राम पंचायत में आप वर्तमान में अभी काम कर रहे हैं। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर कंटिन्यू करके अपनी ग्राम पंचायत बदल सकते हैं दोस्तों। और अगर से किसी की आईडी फॉरगेट नहीं हो रही तो वो मेरा आईडी फॉरगेट करने वाला एक वीडियो है, मेरे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दे, बाजू में बेल आइकन बटन है उसे भी प्रेस कर दे।